विनेश फुगाट की कुछती से अलबिदा कहने के बाद अब ये खबर लोगों के भी चर्चा का विशे बना हुआ है। तो वहीं अब भारत की स्टार पहलवान विनेश फुगाट को पेरिस ओलंपिक से अयोग ठहराये जाने के मुद्दे पर गुर्बार यानि की आज राज्य सभा में भी ये मुद्दे उठाए गये। इस बाबत विपक्षी नेताओं ने जब विनेश फुगाट के मसले पर बूलने की इजाज़त मांगी तो टीमसी सांसद डेरेक ओबरायन ने सदन में चिलाना शुर कर दिया। इसके बाद तो सभापती जगदीज धनकर नाराज हो गये। उन्हें इतना गुसा आया कि डेरेक ओबरायन को कस के सुना दिया। सभापती जगदीज धनकर ने भरी सदन में ममता बैनर जी के सांसद डेरेक ओब्राइन को डाटा उन्हें जम कर सुनाया और फिर सभापती की कुरसी छोड़ कर अपने चेंबर चले गए सभापती ने सदन में मौजूद कॉंग्रिस नेता जैराम रमेज को डाटा उन्हें कहा कि मिस्टर रमेज आप हस्ये मत मैं आपको जानता हूँ साथ ही उन्होंने खड़गे को भी कहा कि आप जो बोल रहे हैं इसके इजाज़त हम नहीं दे सकते इसके पहले सभापती ने कहा कि वो सोचते हैं कि केवल उन्हीं का दिल दुख रहा है लड़की की वज़ज से पूरा देश दर्द में है हर कोई इस दर्द को साझा कर रहा है लेकिन इसका राजनिती करन करना लड़की का सबसे बड़ा अपमान है उस लड़की को अभी बह अगे जाना है साथी उन्होंने सांसत को फटकार लगाई और कहा कि आपकी हिम्मत कैसे हुई अध्यक्ष पर चिलाने की आपका आचरन सदन में सबसे घटिया है कार्तिकेन सर्मा की स्पीच को बीच में रोकते वे सवापती जगदीज धनकर ने कहा मिस्टर डेरेक ओब्रा आप चेयर पर चिला रहे हैं मैं आपके इस ब्यवहार की आलोचना करता हूँ चेयर पर चिलाने की आपकी हिम्मत कैसे हुई अगली बार से मैं आपको बाहर का दरवाजा दिखा दूँगा क्या कोई इस तरह के आचरन को बरदास्त कर सकता है बस फिर क्या था आग बबुल तोगता हुए सभापती आसन से उठकड़े हो गए और अपने चेंबर चले गए. पिपक्ष के हंगामे पर सभापती ने कहा, ये मेरे लिए चुनौती नहीं है, ये राज्य सभा के सभापती के पद के लिए चुनौती है. उन्हेंने कहा कि उन्हें लगता है कि इस कुर्सी पर बैठा बैकती इस पद के लायक नहीं है इसके बाद वो दुखी मन से चेर से उठ गए और इसके बाद सभापती धनकर आसन से उठ कर चले गए और फिर उप सभापती हरेवन्स ने सदन की कमान सवाली